प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को खाने पीने की हर चीज को लेके बहुत ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। बात करूं दालों में काली दाल की, तो काली उड़द की जो दाल होती है इसे लेके कुछ गर्भवती महिलाओं के मन में कश्मकश बनी रहती है कि क्या इस दौरान ये काली urad ki daal खाना सुरक्षित होगा या फिर नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही बताऊंगी क्या इसके फायदे हैं और इसे खाते हुए क्या-क्या सावधानियां गर्भवती महिलाओं को रखनी है, ये जानना आपके लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जानने के लिए इस वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका अपने इस channel pregnancy tips and information में इस नई वीडियो के साथ। दोस्तों चैनल में अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो के जस्ट नीचे सब्सक्राइब का जो रेड बटन है उसे हिट करके ग्रे कर लीजिए, साथ ही बेल बटन है उसे ऑल के साथ प्रेस करिए ताकि ऐसी ही प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोज आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता देती हूँ, काली उड़द जो होती है वो गर्भावस्था के दौरान खानी बिल्कुल सुरक्षित होती है। कुछ महिलाएं जिनको प्रॉब्लम होती है खासतौर पे एसिडिटी की, उन महिलाओं को ये दाल खाने से पहले एक बार सोचना चाहिए। अगर उन्हें बहुत ज्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो सिर्फ उन महिलाओं को ही काली urad ki daal नहीं खानी चाहिए। काली urad ki daal में दोस्तों ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड्स होते हैं और ये जो फैटी एसिड्स होते हैं दोस्तों ये मानव शरीर में नहीं बनते हैं, तो ये एसिड्स आपको बाहरी तौर पे सेवन में लेने चाहिए। तो काली urad ki daal में ये एसिड्स आपको भरपूर मात्रा में मिलते हैं और जैसा कि आपको पता ही है कि urad ki daal या फिर urad ki daal के पकोड़े बहुत ज्यादा टेस्टी होते हैं। तो अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान इसे खाने का मन है तो आप इसे बेझिझक खाइए, ये बिल्कुल सुरक्षित दाल है। इसके अलावा दोस्तों इसमें प्रोटीन तो होता ही है भरपूर मात्रा में, इसके अलावा इसमें आयरन होता है, कैल्शियम होता है, विटामिन सी, मैग्नीशियम, सोडियम और साथ ही पोटेशियम होता है और फाइबर भी काफी अच्छी मात्रा में होता है। तो चलिए इसके फायदे सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों। तो फायदों की बात करूं तो जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है। तो फाइबर से भरपूर ये urad ki daal जो है हमारे शरीर में अच्छे आंत बैक्टीरिया को बनाए रखने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है। दोस्तों हमारे शरीर में इम्यूनिटी सिस्टम का सेवेंटी परसेंट जो हिस्सा होता है वो हमारी आंतों में होता है। तो इम्यूनिटी सिस्टम के मैनेजमेंट के लिए ये अच्छे आंत बैक्टीरिया यानी कि गुड बैक्टीरिया जो होते हैं हमारे पेट के लिए वो बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। तो ये बैक्टीरिया जो है हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए काफी ज्यादा मददगार होते हैं और वैसे भी महिलाओं की इम्यूनिटी सिस्टम इस दौरान जो वीक हो चुकी होती है उसके लिए भी urad ki daal काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। इसके अलावा दोस्तों डायबिटिक जो महिलाएं होती हैं उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी काफी ज्यादा गड़बड़ाया हुआ रहता है। ऐसे में urad ki daal आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को नियंत्रित करने में काफी ज्यादा सहायक होती है क्योंकि इसमें फैटी एसिड्स मौजूद होते हैं। और इतना ही नहीं, शिशु का दिमाग अच्छी तरीके से विकसित हो इसके लिए भी फैटी एसिड्स बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। तो फैटी एसिड्स आपको मिलेंगे urad ki daal से, जिससे कि गर्भ में ही भ्रूण का दिमाग मस्तिष्क अच्छे तरीके से विकसित हो और साथ ही प्रोटीन की मात्रा अच्छी होने से ये गर्भ में शिशु का शारीरिक विकास काफी अच्छे ढंग से करता है।
कैल्शियम की मात्रा इसमें अच्छी होती है। अगर आप urad ki daal खाते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम अच्छी मात्रा में अवशोषित होता है, जिससे कि महिला की हड्डियां भी मजबूत बनी रहती हैं और साथ ही गर्भ में शिशु की बनने वाली हड्डियों को भी मजबूती मिलती है। अगर इस दौरान आपको खून की कमी हो जाती है तो इस दाल का सेवन करने से आपको आयरन मिलेगा, जिससे आपके शरीर में खून की कमी नहीं होगी। काली urad ki daal दोस्तों फाइबर, मैग्नीशियम, पोटेशियम का भी काफी अच्छा सोर्स होती है, जिससे कि गर्भवती महिलाओं में जो कब्ज की आम समस्या होती है उसके रोकथाम के लिए भी काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। तो इतने सारे फायदे मिलते हैं आपको इस दाल का सेवन करने से, लेकिन कुछ सावधानी आपको जरूर रखनी है दोस्तों, तभी आप काली urad ki daal का सेवन करेंगे तो ये आपको भरपूर फायदे देंगे। सबसे पहली बात दोस्तों कि आपको बहुत ज्यादा एक्सेसिव ये दाल का सेवन नहीं करना है। अगर आप लिमिट में इस दाल का सेवन करेंगे तो ही आपको इसके ये भरपूर फायदे मिलेंगे। दूसरी चीज कि इस दाल को आपको बहुत अच्छे तरीके से पका के खाना है, क्योंकि इस दाल में हो सकता है कि ई कोलाई, साल्मोनेला और लिस्टेरिया जैसे खतरनाक बैक्टीरिया पनप रहे हों। तो इस दाल को अगर आप बहुत अच्छे से धो के और अच्छे से पका के इसका सेवन करेंगे तो इससे जो ये बैक्टीरियाज होते हैं ये बिल्कुल नष्ट हो जाते हैं। तो आप बेझिझक इस दाल का सेवन कर सकते हैं, बशर्ते ये दाल बहुत अच्छे से पकी हुई हो। और जैसा मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि एसिडिटी की प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है तो इस दाल का सेवन आपको नहीं करना है और लिमिट में इस दाल को सेवन में लेना है। सो I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, शेयर करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.